नमस्कार, आप देख रहे हैं HR News और हम आपको एक बड़ी खबर से अवगत करा देते हैं। HR News के दर्शकों से, दर्शकों को उम्मीद थी कि जल्द से जल्द HR News वो ऑथेंटिक खबर देगा जिसकी चर्चाएँ बाजार में गर्म थी, लेकिन अब हम आपको आधिकारिक तौर पर पुष्टि कर रहे हैं कि 12 तारीख को जो धारूहेड़ा नगर पालिका चेयरमैन पद का उपचुनाव होना था वो चुनाव रद्द हो गया है। ये आधिकारिक तौर पर हम आपको पुष्टि करके बता रहे हैं और इसकी पुष्टि बाकायदा हमें फोन पर की है जो प्रदीप देसवाल जी हैं, यानी कि जो नगर पालिका चुनाव के अंदर असिस्टेंट रिटर्निंग अधिकारी बनाए गए थे, उन्होंने इस बात की पुष्टि कर दी है कि 12 तारीख को चुनाव नहीं होगा। इसकी कई सारी वजह निकल करके आई है, जो चर्चाएँ थी अलग-अलग तरीके से कि आखिर ये चुनाव क्यों रद्द हुआ। आपको पहले बता देते हैं कि 12 तारीख को मतदान होना था और आज चुनाव प्रचार का अंतिम दिन था। तमाम लोगों ने जो अपने रोड शो किए, जिस तरीके से जो जो प्रचार करना था, आज अंतिम दिन जो भोपू का शोर बज रहा था वो शाम 5 बजे थम गया था, लेकिन 5 बजते बजते जो खबर आई उसने सभी प्रत्याशियों के होश उड़ा दिए। होश क्यों उड़ा दिया? क्योंकि पिछले कई दिनों से लोग चुनाव प्रचार में लगे हुए थे, लेकिन आज जो खबर आई उसको लेकर के सभी सख्ते के अंदर रह गए। आपको बता दें दिसंबर के अंदर यहां चुनाव हुए थे और चेयरमैन पद यहां से जो है कंवर सिंह को उसकी कुर्सी मिली थी, लेकिन उनकी मार्कशीट को लेकर के कुछ जो प्रत्याशी हैं वो कोर्ट में चले गए थे और वहां उस चुनाव को जो है चुनाव आयोग के पास चले गए थे और उसको चुनाव को रद्द कर दिया गया था उनकी मार्कशीट को लेकर के। लेकिन उसी को लेकर के कंवर सिंह जो है हाई कोर्ट में चले गए थे, उन्होंने भी वहां जो है अपनी शिकायत दर्ज कराई थी और उस शिकायत का आज कहीं ना कहीं जो है जो चीज सामने आई निकल करके कि हाई कोर्ट ने उनकी मार्कशीट को मान लिया है सही, और उसको लेकर के तो ये जो चर्चाएँ आई पूरे दिन भर ये चलती रही। जिस तरीके से शाम के वक्त ये तमाम चीजें हुई उसको लेकर के लोगों में संशय था और HR News पर लगातार लोगों की निगाह बनी हुई थी कि आखिर ये सब चीजें क्यों हो रही है, क्या वजह है। तो कयास लगाए जा रहे थे अलग-अलग तरीके से, लेकिन हमने सब लोगों से कहा था कि जब तक आधिकारिक पुष्टि नहीं होगी हम किसी भी खबर को ब्रेक नहीं करेंगे और इसीलिए अब हम इस खबर को लाइव जो आपको दिखा रहे हैं कि अब 12 तारीख को धारूहेड़ा नगर पालिका का निकाय चुनाव जो है जो होना था वो अब रद्द हो गया है। वोटिंग 12 तारीख को नहीं होगी। इसको लेकर के प्रदीप देसवाल जो रिटर्निंग अधिकारी थे असिस्टेंट, उन्होंने फोन पर साफ तौर पे कह दिया कि 12 तारीख को मतदान नहीं होगा, क्योंकि जाहिर है अब ये बड़ा मामला जो सामने निकल के आया है इसकी भी हम आपको पूरी तफ्तीश से बता देते हैं कि धारूहेड़ा नगर पालिका का चुनाव 12 तारीख को होना था उपचुनाव, और ये उपचुनाव अब पूरी तरीके से रद्द हो गया है। 12 तारीख को नामांकन यानी कि जो मतदान होना था वो अब मतदान नहीं होगा।
साथ में आपको बता दें, आखिरी दिन हरियाणा के पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने कंवर सिंह के सर्टिफिकेट को योग्य करार दे दिया है। और जैसे ये खबर आई, यानी कि जैसे ये खबर आई, जो प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे थे, उनमें कहीं ना कहीं हड़कंप मच गया, क्योंकि पिछले कई दिनों से वो लोग अपने चुनाव प्रचार में लगे हुए थे चेयरमैन पद की कुर्सी को लेकर के, और जो पार्षदों के रूप चुनाव है वो पहले हो चुके थे, लेकिन जो शपथ के दिन, यानी कि जो शपथ होनी थी चेयरमैन की, वो नहीं हो पाई थी। और वो कई सारे कारणों से, यानी कि जिस तरीके से लोग चुनाव आयोग के पास चले गए थे मार्कशीट को लेकर के, दसवीं की मार्कशीट को लेकर के, और उनको चेयरमैन नहीं बनने दिया गया, यानी कि शपथ लेने से रोक दिया गया था। चुनाव आयोग ने वो चुनाव रद्द कर दिया था। और अभी आपको बता दें, 27 अगस्त से लेकर के चुनावी प्रक्रिया शुरू हुई थी कि उपचुनाव होंगे, और लगातार HR News भी आपको धारूहेड़ा के उपचुनाव की कवरेज दे रहा था। लेकिन आपने शायद ही सोचा होगा कि कभी ऐसा भी हो सकता है कि दो दिन पहले चुनाव रद्द हो जाए और यह स्थिति सामने आ जाए। आज इसकी जो बानगी देखने को मिली है वो कहीं ना कहीं आपको बताए बड़ी ही चौंकाने वाली है। जो उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे थे उनके मनसूबों पर पानी फिर गया कि यानी कि 12 तारीख को मतदान होगा और वो चेयरमैन बनेंगे। लेकिन अब स्थिति पूरी तरीके से पलट गई है, क्योंकि नौ महीने आठ महीने से करीब का ज्यादा समय हो गया। दिसंबर में चुनाव हुए थे और चेयरमैन का जो चुनाव रद्द हुआ था उसको लेकर के तमाम लोग उम्मीद लगाए बैठे थे, और जैसे ही उपचुनाव की घोषणा हुई थी तमाम लोग लगे रहे। यहाँ बड़े बड़े दिग्गज भी चुनाव प्रचार के अंदर आए थे। कल हमने आपको दिखाया था कि दिग्विजय चौटाला यहाँ पहुंचे हैं, अनूप धानक यहाँ आए थे जो राज्य मंत्री है। लेकिन हाई कोर्ट का जो फैसला आएगा ये किसी ने सोचा भी नहीं था कि चुनाव मतदान से यानी कि दो दिन पहले जैसे ही चुनाव प्रचार थमेगा पांच बजे, उससे पहले पहले इस तरीके की सूचना आ जाएगी, जानकारी आ जाएगी। और यह खबर आग की तरीके से वायरल हो गई पूरी तरीके से, यानी कि धारूहेड़ा में हड़कंप मच गया। तमाम जो लोग पांच बजे चुनाव प्रचार समाप्त होना था उसको लेकर के तमाम जो प्रत्याशियों के यानी कि सांसें पूरी तरीके से अटक गई, क्योंकि वो चुनाव प्रचार में लगे हुए थे। बाकायदा वोटिंग के लिए इनके बूथ के लिए टेंट वहां पर सज चुके थे। तमाम चीजें हम आपको लगातार दिखा रहे थे, लेकिन लोगों की निगाह थी HR News पर कि HR News फाइनल खबर कब देगा। ये हम आपको अब दे रहे हैं पूरी फाइनल खबर। जो हमारे दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं उनसे अनुरोध है कि वो हमारे पेज को शेयर करें और तमाम जानकारी लोगों को दें, क्योंकि अब ये चुनाव पूरी तरीके से रद्द हो गया। 12 तारीख को मतदान नहीं होगा। और कंवर सिंह जो है, जो पहले चुनाव जीते थे, उनकी मार्कशीट को यानी कि हाई कोर्ट ने जिस तरीके की खबरें आ रही है, ये भी अभी हम नहीं बता रहे हैं आपको कि हाई कोर्ट ने क्या डिसीजन दिया है या क्या चीजें निकल के आई है। लेकिन सूत्रों के हवाले से जो हमें जानकारी मिल रही है, जो तमाम मीडिया के अंदर खबरें वायरल हो रही है कि जिला उपायुक्त ने भी कहीं ना कहीं ये कह दिया, हालांकि अभी हमारा फोन नहीं उठाया जिला उपायुक्त ने, और लेकिन जिस तरीके की जो खबरें वायरल हो रही है उससे संकेत मिल रहे हैं और उन्होंने कह दिया है कि कंवर सिंह ही चेयरमैन बने रहेंगे। तो जाहिर है तमाम लोगों के जो मंसूबों पर जो लोग शिकायत करता थे हाई कोर्ट के अंदर गए थे, इसके साथ जो कई लोग जो चुनाव लड़ रहे थे पिछले दिसंबर के अंदर उम्मीदवार थे चेयरमैन पद के, उन्होंने भी बाकायदा एक शपथ पत्र दिया था लेकिन हाई कोर्ट ने उनको, उनकी जो मार्कशीट है उसको यानी कि सही मान लिया है कि दसवीं की मार्कशीट इनकी सही है और उसको लेकर के अब ये चुनाव भी रद्द हो गया, क्योंकि आज बारह आज जिस तरीके से चुनाव प्रचार थमा और उसके बाद परसों चुनाव होना था बारह तारीख को रविवार को, और जिस तरीके से जो खबरें आई वो कहीं ना कहीं चौंकाने वाली है। तो ये हमने आपको एक बड़ी ब्रेकिंग खबर दी है। जो दर्शक अभी अभी हमसे जुड़े हैं उनसे अनुरोध है कि वो एक बार इस खबर को जरूर शेयर करें और तमाम लोगों से अपील है कि वो इस खबर को शेयर करने के बाद और भी आगे शेयर करें। एक बार जो दर्शक हमसे अभी जुड़े हैं उनको बता देते हैं कि 12 तारीख को जो धारूहेड़ा में नगर पालिका चेयरमैन पद का उपचुनाव होना था वो चुनाव अब रद्द हो चुका है। ये तस्दीक कर दी है जो तहसीलदार है प्रदीप देसवाल जी, रिटर्निंग असिस्टेंट अधिकारी थे, चुनाव में नियुक्त किए गए थे धारूहेड़ा के अंदर। हमने पहले भी आपको उनका इंटरव्यू दिखाया था किस तरीके से नामांकन को लेकर के उन्होंने एक एक चीज अपडेट दिया था पत्रकारों को, वो भी हमने आपको दिखाया था। उन्होंने तस्दीक कर दी है कि धारूहेड़ा में 12 तारीख को जो मतदान होना था उपचुनाव के लिए वो अब मतदान नहीं होगा। तो ये सटीक खबर हम आपको दे रहे हैं और पूरी खबर भी हम आपको बाद में विस्तार से देंगे, क्योंकि लगातार इसके ऊपर हमारी निगाह बनी रहेगी कि आखिर अभी और क्या फैसला निकल के आते हैं, क्या कुछ होता है। अगर चेयरमैन कंवर सिंह बने रहेंगे तो क्या उनको शपथ पत्र शपथ दिलाई जाएगी, दोबारा से चेयरमैन पद की कुर्सी पर बैठाया जाएगा, क्योंकि नौ महीने पहले ये पूरा मामला लेट हो चुका है उनकी मार्कशीट को लेकर के। अगर वो कंवर सिंह चेयरमैन बने रहते हैं तो क्या प्रशासन उनको दोबारा से शपथ दिला के चेयरमैन पद की कुर्सी पर बैठाएंगे? वो सब चीजें भी देखने वाली बात होगी। लेकिन आज जो हुआ वाकया वो कहीं ना कहीं चौंकाने वाला है। इसमें बहुत सारी चीजें भी निकल करके आएंगी, छन छन करके आएंगी कि आखिर चुनाव हुआ तो कैसे हुआ, उपचुनाव रद्द हुआ, यानी कि तमाम जो प्रत्याशी लगे रहे पिछले कई दिनों से चुनाव प्रचार में लगे हुए थे, आखिर उनका कहां जाएगा, कितना पैसा उन लोगों का खर्च हुआ जो वो चुनाव को लेकर के चुनाव प्रचार में कर रहे थे। तो कई सारी स्थितियां भी निकल करके आएंगी। हम आपको जब कल धारूहेड़ा जाएंगे उसका भी हम आपको अपडेट देंगे कि लगातार धारूहेड़ा के लोग क्या सोचते हैं और जो चुनाव लड़ रहे थे उन लोगों की क्या प्रतिक्रिया। कोशिश HR News कर रहा है कि इसको लेकर के एक बड़ी डिबेट की जाए, किस तरीके का ये पूरा जो सिस्टम सामने आया है कि किस तरीके से जो एक का एक जो 12 तारीख को मतदान होना था और वो उपचुनाव यानी कि रद्द हो गया है। तो जाहिर है सबके मंसूबे पे पानी फिर गया है। जो तमाम उम्मीदवार लड़ रहे थे चेयरमैन पद की कुर्सी को लेकर के, उनके मंसूबे पे वोटरों के दिलों में क्या होगा, वोटर क्या सोचते हैं, यानी कि दोबारा उनको मतदान करना था 12 तारीख को, यहां तक कि वोटर पर्ची वगैरह सब कुछ बढ़ चुकी थी, बैलेट पेपर यहां तक कि बढ़ चुके थे। तो तमाम जिस तरीके का चुनावी माहौल था, आज चुनाव प्रचार थमा था, लेकिन शाम होते होते जो खबर आई कि अब 12 तारीख को मतदान नहीं होगा, ये एक चौंकाने वाली खबर थी। और ये हम आपको आधिकारिक तौर पर जो हमें बयान दिया गया है फोन पर, वो हम आपको दिखा रहे हैं। फिलहाल इतना ही, फिर आएंगे किसी नए खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।